बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम मज़ेदार और टेस्टी सी ये kabuli pulao बनाएंगे। बनाने का तरीका बिल्कुल आसान है और कम वक्त में ये मज़ेदार pulao बनकर तैयार होती है। पैन में थ्री टेबलस्पून ऑयल डाला है। इस pulao को बनाने के लिए इधर मैंने ये कैरेट ली है, लंबाई में कटी हुई। ऑयल गर्म होने पे हम ये गाजर डाल देंगे और इस गाजर को हम हाफ़ कुक करेंगे। तो इसको मैंने हाफ़ कुक कर लिया है। अब इधर हम आधा कप ब्राउन किशमिश डाल देंगे। किशमिश को भी हम साथ ही फ्राई कर लेंगे। इसको हमने फ्राई कर लिया है, इनको निकाल के साइड पे रख देंगे। इधर मैंने कढ़ाई ली है। कढ़ाई के अंदर एक बड़ा चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल गर्म होने पे ये लंबाई में कटी प्याज डाल देंगे। प्याज का जो कलर है वो हमने डार्क ब्राउन करना है। प्याज में अच्छा सा कलर आने पे ये चिकन डाल देंगे। चिकन मैंने हाफ़ के जी लिए और ये बोन के साथ है। चिकन फ्राई होने पे अब इसके अंदर हम नमक डाल देंगे। नमक मैंने टू टीस्पून डाला है। साथ ही इसके वन टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। लहसुन अदरक का पेस्ट डालने के बाद इसको हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम बाकी के स्पाइसेस डालेंगे। वन टीस्पून पेपर पाउडर डालेंगे। हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। वन टीस्पून धनिया पाउडर डाल देंगे। इन स्पाइसेस को हम चिकन के साथ अच्छे से पका लेंगे। अब हाफ़ टी स्पून इसमें हम मिक्स गरम मसाला डाल देंगे।
मसाला हमारा अच्छे से बनकर तैयार है। अब इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे। पानी जो मैंने लिए पाँच कप लिए और चावल मैंने तीन कप लिए थे। चावलों को आधे घंटे के लिए भिगो के रख दिया था और जो मैंने चावल लिए वो कच्ची बासमती के हैं। पानी में अच्छे से बॉयल आने पे ये चावल डाल देंगे। तो चावल हमारे नरम हो गए, इसलिए पानी मैंने एक कप कम रखा है। पानी को हम सोख होने देंगे और जब इसका पानी ड्राई हो जाए तब इसको हम दम पे रख देंगे। इसका दम हमने तब लगाना है जब इसके अंदर बबल से बनना शुरू हो जाए। अब इसको हम पंद्रह मिनट तक के लिए दम पे रख देंगे। चावलों को हमने पंद्रह मिनट तक के लिए दम पे रख दिया था और इसका जितना भी पानी है वो ड्राई हो गया। इन चावलों को हम एक बार मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने पे ऊपर से हम ये फ्राई की हुई किशमिश और गाजर डाल देंगे। अब इसको हम पाँच से दस मिनट तक के लिए मज़ीद दम पे रखेंगे। तो दस मिनट दम आने के बाद आप देख सकते हैं हमारी ये मज़ेदार सी pulao बनकर तैयार है और चावल जो है वो भी काफ़ी खिले खिले से बनकर तैयार हुए। अब इन चावलों को हम डिश आउट कर लेंगे। तो चावल बिल्कुल इसी तरह लग रहे हैं जैसे देग से निकल कर आते हैं और खाने में भी ये काफ़ी मज़ेदार बनकर तैयार हुए हैं। आप इस रेसिपी को फॉलो कर कर अगर ये kabuli pulao बनाएंगे तो आपकी pulao भी बिल्कुल इसी तरह बनकर तैयार होगी। तो ये थी आज की हमारी रेसिपी। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।